मोबाइल का दुष्प्रभाव, निन में सोया बच्चा मोबाइल देखने की हरकत कर रहा, यह एक डरावना दृस्ष्य है, बच्चा लेट कर ऐसा हरकत कर रहा, मानो उसके हाथ में मोबाइल हो मोबाइल की स्क्रीन को स्लाइट करने की कोसिस कर रहा, यह उस समय देखा जाता है जब हम सौट देखते हैं, सौट एक नसा की तरह हो गया है, जो मररंजन का सबसे आसान तरीका है, सौट देखते घंटे कैसे निकल जाते हैं, मालूम ही नहीं पड़ता, आप लोगों में से ब बातों को समझ पा रहे होंगे, किस बच्चों को देख, कोई भी अपने बच्चों को मुबाइल देने से पहले जरूर सोचेगा, यह है मुबाइल का दुस्प्रभाव, आज के समय में मुबाइल बच्चों के लिए गंभीर मिसे बन चुका है, अप्रैलमा में एक आठ वर ब्लास्ट होने की संभावना बन जाती है, ऐसे में आभिस सत्तर्क और सावधान रहें, यह बच्चा अपनी निंद में रोया, और हाथों से ऐसी हरकत की, जैसे मानों उसके हाथ में मुबाइल फोन हो, इन पलों को देख, हर माता-पिता में चिंता होनी चाहिए, कैसे इतन बड़ा जानकार और ग्यानी तो नहीं जो आपको समझाओं, लेकिन सुसल मीडिया पर असलीलता का बार्थ आ गया है, अच्छे कंटेंट बहुत कम ही बनाये जा रहे हैं, आप सभी खुद समझदार हैं, लेकिन मैंने सोचा कि एक छोटी सी जानकारी से आप सभी को आउग करता था, तो क्या बच्चे बीना खाए बड़ा हो जाते थे, आज के समय में तो बीना मुबाइल सामने खाना अंदर ही नहीं जाता, वीडियो सोचल मीडिया के द्वारा लिया गया है, इसके बारे में आप सभी दर्षकों को थोड़ी जानकारी देनी के लिए सोचा, आज एक समय तक मुबाइल की दुनिया से दूर रखें, बच्चों को बाहर के दुनिया दिखाईए, क्या पता यह विस्तिती जो इस मासुन के साथ हुआ, ऐसे इस्तिती और भी बच्चों के साथ हो जाए, बढ़ते दोर में बच्चों को सांथ करने के लिए मुबाइल सबसे आसान तरीका हो गया है, मा बाप भी मुबाइल में इतने ब्यस्त हो जाते हैं कि बच्चों को मुबाइल देना आसान तरीका समझ लेते हैं, लेकिन एक समय ऐसा भी हुआ करता था जब दुनिया मुबाइल से दूर थी, घर बदलते समय में मनुष से बदल गया, लेकिन इत